दूसरा ये क्वेश्चन देखिए, रेलवे ग्रुप डी में पूछा गया है, एक बार नहीं बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट किया है, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन है दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। और ये आपको बता दें दोस्तों, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, रेलवे ग्रुप डी, ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, नोट करिएगा, रेलवे ग्रुप डी 2018 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है और उसके पहले भी कई बार एग्जाम में ये रिपीट किया है, ठीक है। सेम क्वेश्चन, यही क्वेश्चन है, छह का संबंध 222 से है, उसी प्रकार से सात का संबंध किससे होगा? जिस प्रकार छह का संबंध 222 से, उसी प्रकार सात का संबंध इन चारों विकल्पों में से किससे होगा, बताएं। सिंपल क्वेश्चन है, सारे स्टूडेंट आंसर दें, एक साथ आंसर आना चाहिए और सभी के आंसर सही आने चाहिए। पूछ क्या रहे देखिएगा, छह का संबंध हम लोगों से क्या बोला है, दिया है हम लोगों के पास दिया है 222 से, तो सात का संबंध किससे होगा ये पूछ रहा है। तो छह दो सौ बाईस कैसे हो सकता है, छह का स्क्वायर करेंगे तो नहीं छत्तीस होगा, छह का क्यूब करेंगे, ध्यान दीजिएगा, अगर हम छह का क्यूब कर दे तो छह का क्यूब होता है छह गुने छह गुने छह, छह छत्तीस छह दो सौ सोलह, क्या होता है दो सौ सोलह होता है, लेकिन यहां दो सौ बाईस है, यानी कि छह का क्यूब तो किया है और इसमें क्या कर दिया है, प्लस छह कर दिया है, तो क्या हो गया 222। समझ रहे हैं ये 222 कैसे आया, छह का क्यूब किया और फिर उसमें छह जोड़ दिया। चलिए कोई नहीं, यहां जो सात आपको दिख रहा है, सात का क्यूब करिए, सात का क्यूब तीन सौ तैतालीस, सात गुने सात गुने सात, सात सत्ते उनचास सत्ते तीन सौ तैतालीस, तीन सौ तैतालीस, इसमें क्या करिए आप सात जोड़ दीजिए, तीन सौ सैतालीस में सात जोड़ेंगे तो होगा तीन सौ पचास। तो यहां पे अगर हम तीन सौ पचास रखें तो क्या तीन सौ पचास ऑप्शन में है? हाँ है, ऑप्शन नंबर पहले में है। तो यानी कि यहां पे क्या होगा तीन सौ पचास होगा और ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये सही हो जाएगा।